नमस्कार दोस्तों, MCG ACADEMY GWALIOR में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि आ, मैं आप लोगों के लिए जो है रेगुलर CURRENT AFFAIRS लेकर के आता हूं। तो आज है आप लोगों का 4 OCTOBER और 4 OCTOBER का मोस्ट CURRENT AFFAIRS मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। दोस्तों, इसका पीडीएफ फाइल आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिले, टेलीग्राम चैनल की जो है लिंक मिल जाएगी, जिससे आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। रेगुलर इन द मॉर्निंग 7 बजे आप लोगों के लिए डेली अपडेटेड CURRENT AFFAIRS लेकर के आता हूँ। आप लोगों ने यदि अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके, आइए शुरुआत करते हैं। पहला जो आप लोगों का आज का क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन कहता है आप लोगों से, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के अहमदाबाद में महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पर कितने रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया है? तो महात्मा गांधी जी ने, जो महात्मा गांधी जी की अभी 150वीं जयंती थी, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 150 रुपये का सिक्का जो है अभी स्मारक के रूप में जारी किया है। सिक्का कुछ इस प्रकार का दिखता है, आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये रहा जो कल ही मोदी जी ने जो है जारी किया है 2 OCTOBER को। ओके, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साबरमती आश्रम में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को उनकी 150वीं जयंती के मौके पर श्रद्धांजलि अर्पित की। महात्मा गांधी ने जो है आश्रम की स्थापना दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद 1917 में ये साबरमती आश्रम है, तो इसकी स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने। कब की थी? 1917 में। ये आप लोगों के लिए जो है फैक्चुअल क्वेश्चन बन सकते हैं, इस कारण से मैं जो है डिटेल भी लेकर के आता हूँ। ओके, और वे वहाँ पर साल 1930 तक रहे, मीन्स वहाँ पर उन्होंने 13 साल अपने व्यतीत किए। वे साल 1930 में वहाँ से दांडी यात्रा पर निकले। दांडी एक जो है गुजरात में एक गांव पड़ता है, दांडी यात्रा। दांडी एक जगह है जहाँ उन्होंने क्या है कि दांडी यात्रा करने का मूल मकसद गांधी जी का क्या था कि जन जन तक संदेशा पहुंचाना। यदि वो चाहते तो बस से भी जा सकते थे, उस समय ट्रेन भी चलती थी, ट्रेन से भी जा सकते थे, लेकिन उनका दांडी जो है निकलने का मुख्य जो उद्देश्य था वो था जन जन से उनका संपर्क हो सके। तो इसी के चलते दांडी में वो पहुँचे। उन्होंने वहाँ से नमक कानून, जो नमक कानून को तोड़ने की एक मुट्ठी नमक उठाकर उसकी पहल वहाँ से शुरू की थी दांडी से। ओके, इसी के साथ अगला जो क्वेश्चन आप लोगों का है, दोस्तों मैं आप लोगों से वादा करता हूं कि रेगुलर आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी क्लास देने की मेरे द्वारा कोशिश की जाएगी। बस आप लोग रेगुलर जो क्लास को पूरा लीजिएगा। ओके, मैं आप लोगों को रेगुलर सुबह 7 बजे CURRENT AFFAIRS लेकर के आता हूं। दोपहर में आप लोगों के लिए 2 बजे जो है जीएस का डोज आता है। शाम को 8 बजे आप लोगों की जो पुरानी CURRENT AFFAIRS आरआरबी के लिए जो क्लासें चलती हैं, 2018 जनवरी 2018 से आप लोगों के लिए सितंबर 2019 तक की सारी CURRENT AFFAIRS पढ़ाई जा रही है। उसमें उसमें अभी आप लोगों की तीसरी क्लास ही चलेगी आज। ओके, उसके बाद नौ बजे से आप लोगों के लिए साइंस और दस बजे से मैथ और ग्यारह बजे से आप लोगों के लिए रीजनिंग रेगुलर लेकर के आता हूँ। तो आप यदि आप लोग इंटरेस्टेड हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल सके। ओके, तो अगला क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, नेक्स्ट जो आप लोगों का क्वेश्चन है वो है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर शोधकर्ताओं ने एक विलुप्त प्रदा जो पुरातन नदी है उसकी खोज की है? तो हाल ही में शोधकर्ताओं ने प्रयागराज जो है उस नदी की हाल ही में उन्होंने जो विलुप्त हो चुकी थी उसकी उन्होंने खोज की है। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा प्रयागराज में एक विलुप्त नदी की खोज की गई है। इस खोज की सबसे बड़ी बात क्या है कि यह नदी गंगा और यमुना को कनेक्ट करती है। प्रयागराज, तो कौन सी नदी है जो गंगा और यमुना को कनेक्ट करती है? वो है प्रयागराज नदी है जो गंगा और यमुना को कनेक्ट करती है। शोधकर्ताओं के अनुसार यह नदी चार किलोमीटर चौड़ी और 45 किलोमीटर लंबी है। तो कौन सी प्रयागराज नदी जो हाल ही में खोजी गई है, मीन्स नदी तो पुरानी है लेकिन विलुप्त होने के कगार पर थी, इस कारण से उसको जो है आ, सामाजिक दृष्टि से लोगों के सामने रख दिया गया है, जैसे आप लोग भी नॉर्मली इसको देख सकते हैं विजुअल रूप से। यह खोज गंगा नदी की सफाई और भारत की मैपिंग के महत्वपूर्ण भूमिका की निर्वहन कर रही है, कर सकती है। ओके, तो ये कहाँ प्रयागराज कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। तो थोड़ा बात करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। तो उत्तर प्रदेश की जो है राजधानी क्या है? उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। इसी प्रकार भारत की राजधानी क्या है? न्यू दिल्ली। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। इसी प्रकार उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। वर्तमान में जो है वहाँ के उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? राज्यपाल राम नायक जी हैं उत्तर प्रदेश के राज्यपाल। और मुख्यमंत्री हैं हमारे आदित्यनाथ योगी जी। और आप लोगों के लिए थोड़ा सा डबल आ चुका है जी, उत्तराखंड राज्य के बारे में थोड़ी जानकारी आ चुकी है, कोई बात नहीं, लेकिन यदि आ ही चुकी है थोड़ा पढ़ ली ही लेते हैं। उत्तराखंड जो है मैं पूरा आप लोगों के लिए एक पीडीएफ फाइल बना रखा है जिसमें से आप लोगों के लिए मोस्ट ऑफ अपडेटेड चीज़ें रहती हैं। तो ये भी वहाँ से हो गया है, लेकिन देख लीजिए उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। और वर्तमान में वहाँ की राज्यपाल कौन है? बेबी रानी मौर्य जी। और मुख्यमंत्री कौन है? Trivendra Singh Rawat. Okay, next question की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है फ्रेंड्स, मैं आप लोगों के लिए जैसा कि पता है कि कोई भी यदि कोई विशेष व्यक्ति के बारे में कोई डिस्कशन होता है तो मैं उसका फ़ोटो ज़रूर लेकर के आता हूँ। क्यों? कुछ एक चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें देखने से याद होती हैं, कुछ एक चीज़ें सुनने से भी याद होती हैं। ओके, तो इसीलिए आप लोगों को रेगुलर आना है क्लास में। यदि आप लोग अपडेटेड रहोगे तो आप लोगों का कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं जो बच जाए। और मैं हर दिन आप लोगों से कहता हूँ एक छोटा सा टारगेट रखिएगा, हर दिन एक छोटा टारगेट रखिएगा, लेकिन पूरा दिन उसे पूरा करने में लगा दीजिए यदि आप लोग सक्सेस होना चाहते हो तो। ओके, तो आप लोगों को क्या है क्वेश्चन, आप लोगों से क्या कहता है अगला जो क्वेश्चन दिया है, केंद्र सरकार ने एस एस मल्लिकार्जुन राव को किस बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? ये आप लोग देख रहे होंगे एस एस मल्लिकार्जुन की हाल ही में पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक का जो है सीईओ नियुक्त कर दिया है। तो कब किया है? ये मंगलवार को इनको नियुक्ति मिली है। पीएनबी की यदि बात करते हैं तो पीएनबी का लोगो भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि यदि जो आप डिजिटल जो पेपर होंगे अभी तो नहीं, लेकिन आप लोगों को हर चीज़ से परिचित होना चाहिए। पीएनबी का लोगो कैसा होता है, पीएनबी का लोगो ये वाला है, ये वाला, ओके, जो रेड सर्कल में है ये, ओके।
इनकी नियुक्ति 18 सितंबर 2021 या अगले आदेश तक के लिए की गई है। राव फिलहाल जो है इलाहाबाद बैंक के एमडी और सीईओ हैं। उनके पास क्रेडिट रिकवरी, रिस्क मैनेजमेंट और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, प्रबंधन सूचना प्रणाली, रिटेल बैंकिंग का लंबा अनुभव है उनके पास। उन्हें बैंकिंग सेक्टर में नए प्रयोगों के लिए जाना जाता है। मीन्स वो लगातार अपने प्रयोग को करते रहते हैं और बहुत ही मशहूर अर्थशास्त्री भी हैं। ओके, अगला जो क्वेश्चन आप लोगों का क्या है, क्वेश्चन आप लोगों से कहता है निम्नलिखित में से किसे भारत की ओर से आईएमएफ में कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? तो हाल ही में सुरजीत भल्ला जी को आईएमएफ की ओर से कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है। सुरजीत भल्ला जी की यदि हम बात करते हैं तो भारत के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैं सुरजीत भल्ला को हाल ही में आईएमएफ में भारत की ओर से कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है। वे आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर सुवीर गोकर्ण की जगह लेंगे। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो भल्ला जी हैं, सुरजीत भल्ला, वो किसकी जगह लेने वाले हैं? तो ये सुवीर गोकर्ण की जगह लेने वाले हैं। सुवीर गोकर्ण का कार्यकाल अक्टूबर में पूरा होने वाला था, लेकिन उनका 30 जुलाई को अमेरिका में निधन हो गया। सुरजीत भल्ला प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य भी रह चुके हैं। तो ये हैं आप लोगों के लिए सुरजीत भल्ला जी। इनके बारे में थोड़ा सा और डिटेल से जानते हैं। नई दिल्ली सरकार ने अर्थशास्त्री सुरजीत भल्ला को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ में भारत की ओर से कार्यकारी निदेशक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर नियुक्त किया है। एक आधिकारिक आदेश में यह भी कहा गया है क्या कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने उनकी नियुक्ति को मंजूरी दी है, तभी जाकर उन्हें ये पद मिला है। तीन साल का होता है कार्यकारी निदेशक का कार्यकाल जो होता है। नियुक्ति समिति ने भल्ला को कार्यभार संभालने की तारीख से तीन साल तक के लिए आ या अगले आदेश जो भी पहले हो कार्यकारी निदेशक पद पर उन्होंने नियुक्त किया है। सुरजीत भल्ला प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री और स्तंभकार हैं। और मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, यदि आप लोग ये सब कुछ का पीडीएफ फाइल चाहते हो, जैसे आप लोग बाद में भी जानकारी हासिल कर सको, तो आप लोगों के लिए इसका पीडीएफ फाइल मेरे डिस्क्रिप्शन में जाना है। ये आप लोग वीडियो देख रहे हैं, ये आपकी हेडिंग होगी, यहाँ एक पॉइंट होगा, इस पर क्लिक करोगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन खुल जाता है, तो उसमें आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। तो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि हर दिन मैं जो कुछ भी पढ़ाता हूँ उसका पीडीएफ फाइल आप लोगों को वहीं पर डालता हूँ। ओके, तो आईएमएफ की यदि हम बात कर रहे हैं तो दुनिया भर में आर्थिक गतिविधियों को जो है बढ़ावा देने का काम करती है आईएमएफ। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एक सौ सतासी देशों का जो संगठन है, जो विश्व में मौद्रिक सहयोग बढ़ाने, वित्तीय स्थिरता लाने और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करने, अधिक रोजगार तथा सतत आर्थिक वृद्धि को प्रोत्साहन देने और विश्व भर में गरीबी कम करने के लिए ये काम करता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का ये मुख्य रूप से बुनियादी मिशन अंतर्राष्ट्रीय तंत्र में स्थिरता लाने में मदद करना है। किसका? आईएमएफ का। आईएमएफ का महत्वपूर्ण यदि हम काम की बात बोलें तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो आईएमएफ है यह काम तीन तरीके से करता है। देखो दोस्तों, मैं हर चीज़ का यदि आप लोग एक टॉपिक को पकड़ लोगे, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जितना जानकारी हासिल कर सको कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को विशेष पढ़ने के लिए टाइम नहीं होता, ऐसा मैं मानता हूँ। तो आईएमएफ जो है तीन प्रकार के काम करता है। कौन कौन से? वैश्विक अर्थव्यवस्था और सदस्य देशों की अर्थव्यवस्थाओं पर निगरानी रखकर, भुगतान संतुलन में कठिनाई वाले देशों को ऋण देकर, सदस्यों को व्यवहारिक सहायता देकर। और भारत में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का काम क्या है? भारत सरकार या रिजर्व बैंक तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बीच सूचना के प्रवाह में मदद देने व रिजर्व बैंक के अंतर्राष्ट्रीय राज्य सरकारों के अधिकारियों को प्रशिक्षण देना इसका मुख्य काम है आईएमएफ का, ओके, इंडियंस के लिए। अब इसी के साथ अपन अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों से कहता है, रिपोर्ट्स के मुताबिक किस राज्य के पुरातत्व विभाग को शिवगंगा जिले में जारी खुदाई में संगम काल की 2600 साल पुरानी दीवारें मिली हैं? तो हाल ही में जो है बात करते हैं किस राज्य में, तो केरल इसमें ऑप्शन नंबर ए, सॉरी क्षमा चाहता हूँ, ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। तमिलनाडु के शिवगंगा जिले में जो है अभी खुदाई चल रही थी, जिसी के चलते संगम काल की 2600 साल पुरानी दीवारें मिली हैं। इससे पहले राज्य पुरातत्व विभाग ने अपनी एक रिपोर्ट में बताया था कि यहाँ पर उसे संगम काल के कई गहने, एक कुआं, कई पत्थर समेत कुल 5820 ढांचे मिले हैं। राज्य पुरातत्व विभाग की जो दीवारें मिली हैं वो 2600 साल पुरानी हैं। तमिलनाडु के शिवगंगा जिले में पुरातत्व विभाग को खुदाई के पांचवें चरण में ईंटों की चार दीवारें मिली हैं। मीन्स लगातार वहाँ पर खुदाई चल रही है, इसके चलते वहाँ पर लगातार संगम काल के वस्तुएं हमें उपलब्ध हो रही हैं। ये पुरातत्व सर्वेक्षण के ही काम आती हैं और विशेष रूप से हम इन्हें मकानों में तो यूज नहीं कर सकते। अब बात करते हैं यदि तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु में जो है, ये तमिलनाडु राज्य जो है इसकी राजधानी क्या है? चेन्नई है। और वर्तमान में जो है तमिलनाडु के राज्यपाल कौन है? बनवारी लाल पुरोहित जी है वर्तमान में तमिलनाडु के राज्यपाल हैं। और मुख्यमंत्री कौन है? पी के पलानीस्वामी जो है मुख्यमंत्री हैं कहाँ के? तमिलनाडु राज्य के। ओके, इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो आप लोगों से क्वेश्चन क्या कहता है, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली से किस धार्मिक स्थान तक जाने के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस आरंभ की है? तो दोस्तों हाल ही में अमित शाह ने जो है दिल्ली से वैष्णो देवी, माँ वैष्णो देवी के पास जाने के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस का जो है शुभ आरंभ किया है। ऑप्शन नंबर बी इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। इसके बारे में आप लोगों को पूर्णतः डिटेल से जानना है, प्लीज़ आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, अंत तक इसे जरूर सुनना। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर वैष्णो देवी के लिए रवाना किया। वंदे भारत एक्सप्रेस आठ घंटे में माता वैष्णो देवी के श्रद्धालुओं को दिल्ली से कटरा लेकर पहुँच जाएगी। दूसरी ट्रेनों में नई दिल्ली से कटरा तक सफ़र करने में बारह घंटे का समय लगता है। इस ट्रेन में सोलह डिब्बे हैं।
पूरा फुल डिटेल में आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। कुछ वंदे भारत ऐसी दिखती है जिसमें चौदह चेयर कार और दो एग्जीक्यूटिव क्लास के हैं। हर चेयर कार कोच में अठहत्तर कुर्सियाँ हैं। तो मीन्स आप लोग लगा सकते हो कितने जो है लगभग इसमें कितनी सेटिंग अरेंजमेंट है, लगभग बहुत ही ज़्यादा है। एक में अठहत्तर कुर्सियाँ हैं, तो आप लोगों की लगभग बारह सौ लोगों के लिए सेटिंग अरेंजमेंट इसमें है लगभग। तेजस एक्सप्रेस आदित्यनाथ ने जो है रवानगी दिखाई है, तो आप लोगों के लिए गलत फोटो डाल गया है, लेकिन वंदे भारत की मैं बात कर रहा था तो वंदे भारत के बारे में थोड़ा सा और पढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, ये आप लोगों के लिए थोड़ा सा अलग चीज़ जो जुड़ गई है, लेकिन आप लोगों के लिए जो बताने वाला था वो तो आप लोग समझ ही गए होंगे। अब इसके बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि आज ही, आज ही के दिन चौदह अक्टूबर, चार अक्टूबर आज ही है, आज ही का अपडेट है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी ने जो है चार अक्टूबर 2019 को मीन्स आज ही देश की पहली private corporate train Tejas express को हरी झंडी दिखाकर लखनऊ जंक्शन से रवाना किया। देश की पहली प्राइवेट ट्रेन है, इसका संचालन पूर्ण रूप से आईआरसीटीसी करेगी, Indian railway catering and tourism corporation. मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी ने तेजस एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाने से पहले क्या किया? दीप प्रज्वलित कर जो है कार्यक्रम का शुभारंभ किया। अब तेजस एक्सप्रेस से सफ़र करने वाले यात्रियों को बधाई दी और सबसे बड़ी इसमें बात क्या है कि ट्रेन कानपुर एवं गाजियाबाद में रुकते हुए नई दिल्ली पहुंचेगी। मीन्स इसका ओनली टू स्टेशन है दिल्ली तक, कानपुर एवं गाजियाबाद में रुकते हुए दिल्ली पहुंचेगी। तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी ट्रेन है तेजस एक्सप्रेस। अब लखनऊ जंक्शन से इसको रवाना किया गया, लखनऊ से दिल्ली तक पहुंचेगी और बीच में सिर्फ लखनऊ से कानपुर और गाजियाबाद में इसका स्टेशन है। ओके, ट्रेन नियमित रूप से 6 अक्टूबर से चलना शुरू होगी। तेजस एक्सप्रेस ट्रेन की जो है ट्रेन संख्या कितना है, zero zero five zero one. यह ट्रेन कानपुर से गाजियाबाद होते हुए नई दिल्ली तक जाएगी। यह ट्रेन नियमित रूप से 6 अक्टूबर से चलनी शुरू होगी। तेजस ट्रेन की खासियत इसके बारे में जानते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज ही आप लोगों के लिए लाई गई है। आईआरसीटीसी तेजस एक्सप्रेस के संचालन हेतु कर्मचारियों को यात्रियों से सम्मान से पेश आने की ट्रेनिंग दी गई है। आईआरसीटीसी कर्मचारियों को यात्रियों के प्रत्येक सवाल का जवाब मुस्कान के साथ देने पर जोर दिया गया है। विमान की तरह ट्रेन में भी व्यक्तिगत एलईडी स्क्रीन और वाईफाई सेवा, आरामदायक सीटें, mobile charging, modular bio toilet तथा सेंसर टैप फिटिंग की सुविधाएँ जो है की गई हैं। ट्रेन तेजस ट्रेन के दरवाजों पर सेंसर लगे हुए हैं जिससे कि दरवाजे अपने आप खुलेंगे और अपने आप ही बंद होंगे। इससे अतिरिक्त सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रत्येक बोगी में छः सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। तो ये भी काफ़ी बड़ी टेक्नोलॉजी है और बहुत ही अच्छी बात है कि इंडिया में भी इस प्रकार की ट्रेनें चल रही हैं। तेजस एक्सप्रेस आधुनिक सुविधाओं वाली एक जो है ट्रेन, बहुत ही तीव्र गति वाली ट्रेन है जिसकी अधिकतम गति 360 किलोमीटर बताई गई है।
इसकी अधिकतम गति तो मीन्स 360 kilometre per hour. Okay, Tejas express में जाने माने शेफ द्वारा तैयार मनपसंद का खाना भी जो है परोसा जाएगा। तेजस एक्सप्रेस जाने जो है सब कुछ तेजस एक्सप्रेस मार्ग और समय। तेजस एक्सप्रेस मंगलवार को छोड़कर हफ्ते में छः दिन चलेगी। ट्रेन लखनऊ जंक्शन से सुबह छः बजकर दस मिनट पर चलेगी और यह ट्रेन सात बजकर बीस मिनट पर कानपुर पहुंचेगी। यहाँ सात बजकर पच्चीस मिनट पर चलकर ग्यारह तेईस पर जो है गाजियाबाद पहुंचेगी और बारह पच्चीस जो है वहाँ से दिल्ली पहुंचेगी गाजियाबाद से। ओके, तो यह ट्रेन नई दिल्ली को शाम को साढ़े चार पर रवाना होगी और ट्रेन गाजियाबाद शाम पाँच बजकर दस मिनट पर पहुंचेगी। ट्रेन रात नौ बजे तीस कानपुर और फिर आप लोगों के लिए दस पैंतालीस पर पहुंचेगी कहाँ, लखनऊ। तो मीन्स कुल मिलाकर ये आप लोगों को दिल्ली से लखनऊ तक की दूरी तय करने के लिए छः घंटे पंद्रह मिनट का समय लेगी बस। ओके, छः घंटे पंद्रह मिनट में आप लोगों के लिए दिल्ली टू लखनऊ का टूर हो जाएगा। तेजस एक्सप्रेस सिर्फ मंगलवार को नहीं चलेगी। तेजस एक्सप्रेस जो है दिल्ली लखनऊ दोनों मंगलवार को छोड़कर सप्ताह में छः के छः दिन चलेगी। तेजस एक्सप्रेस का किराया वराया सब कुछ आप लोगों को पूरा डिटेल दिया गया है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इसका इम्पोर्टेंट फैक्ट क्या है। इसमें जो है 25 लाख का निःशुल्क बीमा आईआरसीटीसी की पहली ट्रेन में यात्रियों को 25 लाख का निःशुल्क बीमा भी दिया जाएगा। इस ट्रेन में यात्रा के दौरान लूटपाट या सामान चोरी होने पर एक लाख रुपए तक की मुआवजे की व्यवस्था है, मुआवजे की भी व्यवस्था इसमें की गई है। तेजस एक्सप्रेस के यात्रियों को ट्रेन के विलंब होने पर भी मुआवजा दिया जाएगा। यह जानकारी आईआरसीटीसी की ने दी। ट्रेन को एक घंटे से अधिक विलंब होने पर सौ रुपये की राशि दी जाएगी, जबकि दो घंटे से अधिक देरी होने पर ढाई सौ रुपये का मुआवजा दिया जाएगा। बिल्कुल ही बहुत ही अच्छी ट्रेन है, जिसके चलते हमारा टाइम बिल्कुल भी लेट होने वाला नहीं है। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों से कहता है, पर्यटन मंत्री प्रहलाद, पर्यटन मंत्री कौन है वर्तमान में? प्रहलाद पटेल ने देश के सभी स्मारकों के कितने मीटर के दायरे में सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो दोस्तों पर्यटन मंत्री प्रहलाद, तो पर्यटन मंत्री पा से पा को जोड़ लीजिए, आप भूल नहीं सकते पर्यटन मंत्री कौन है, प्रहलाद जी हैं। इन्होंने 100 मीटर के दायरे में कोई भी कचरा नहीं फैला सकता, ऐसा उन्होंने आदेश जारी कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देशवासियों से सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग बंद करने की अपील की है, जिसके बाद पर्यटन मंत्री प्रहलाद पटेल ने यह घोषणा की कि पर्यटन मंत्री ने कहा कि मंत्रालय के अधिकारियों को इसे लागू करने के निर्देश दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय पुरातत्व विभाग के तहत आने वाली एजेंसियाँ भी सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करेंगी, बिल्कुल नहीं करेंगी। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा, यदि आप लोग मुझे सुन रहे हो, यदि आप लोग मुझे सुन रहे हो और यदि मेरे बोलने से आप लोगों का थोड़ा सा भी कुछ सही होता है तो बहुत ही अच्छी बात है।
क्योंकि ये आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाल ही में क्योंकि पन्नी जो हमारे सीवर लाइन को जमा कर देती है, पॉलीथीन जो होती है very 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 no dumping plastic है, वो इसको डंप नहीं किया सकता, बहुत ही खतरनाक होती है हमारे एनवायरनमेंट के लिए। ओके, अगला जो क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, हाल ही में रेल मंत्रालय द्वारा जारी स्वच्छता सर्वेक्षण के अनुसार किस रेलवे स्टेशन को देश का पहला सबसे स्वच्छ रेलवे स्टेशन का दर्जा दिया गया है? तो जयपुर रेलवे स्टेशन को जो है सबसे स्वच्छ रेलवे स्टेशन का दर्जा दिया गया है। ऑप्शन डी इसमें आप लोगों का राइट आंसर होगा। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने महात्मा गांधी की डेढ़ सौवीं जयंती के मौके पर इसकी घोषणा की। रेलवे के स्वच्छता सर्वेक्षण में राजस्थान के तीन रेलवे स्टेशन जोधपुर, जयपुर और दुर्गापुर को शीर्ष स्थान मिला है। आनंद विहार टर्मिनल 26वें स्थान पर रहा है, जबकि नई दिल्ली और हजरत निजामुद्दीन स्टेशन को सूची में एक सौ पैंसठवां और दो सौ इकतालीसवां स्थान मिला है। मीन्स कितने गंदे रहते होंगे मैं सोच नहीं सकता। आनंद विहार टर्मिनल जो है बहुत ही अच्छा स्वच्छ स्टेशन माना जाता है, जिसको छब्बीसवां मिला है, लेकिन हमारे जो है स्वच्छता सर्वेक्षण में जयपुर, जोधपुर, दुर्गापुर को शीर्ष स्थान मिला है। मीन्स आप लोगों का जयपुर रेलवे स्टेशन बेस्ट रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। राजस्थान सरकार को इसकी ओर से मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा। अगला जो क्वेश्चन है आप लोगों का, महात्मा गांधी की जयंती पर किस देश में डाक टिकट आरंभ की गई? तो महात्मा गांधी की जयंती पर जो है फ्रांस में डाक टिकट आरंभ की गई है। महात्मा गांधी की जो अभी डेढ़ सौवीं जयंती थी, इसके अवसर पर जो है फ्रांस में महात्मा गांधी की तस्वीर वाली डाक टिकट जारी की गई है। फ्रांस की डाक सेवा कंपनी ला पोस्टे ने यह डाक टिकट जारी किया है। गांधी जयंती पर दुनिया के कई देश उज्बेकिस्तान, तुर्की, फिलिस्तीन और अन्य देशों में भी इसी तरह के डाक टिकट जारी किए गए। वर्ष 2007 में गांधी जयंती को हर साल अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो 2007 से, उससे पहले नहीं मनाया जाता, उससे पहले सिर्फ हमारे यहाँ मनाया जाता था, सिर्फ गांधी जयंती के रूप में, लेकिन 2007 से पूरे संसार, पूरे वर्ल्ड में मनाया जाता है क्या, अहिंसा दिवस के रूप में। इसी के साथ आप लोगों का अगला क्वेश्चन है, गांधी जयंती के अवसर पर किस राज्य ने तंबाकू और पान मसाला का जो सूची पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो राजस्थान सरकार ने तंबाकू और पान मसाला पर जो है पूरी तरह प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। बहुत ही अच्छी बात है। ये आप लोग देख सकते हो, सरकार ने मैग्नीशियम कार्बोनेट, निकोटिन तंबाकू, मिनरल ऑयल युक्त पान मसाला तथा सुगंधित तंबाकू के उत्पादन, भंडारण, वितरण और बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। महाराष्ट्र और बिहार के बाद राजस्थान यह प्रतिबंध लगाने वाला तीसरा राज्य है। तो पहला कौन सा था? महाराष्ट्र, दूसरा बिहार और तीसरा है राजस्थान। राजस्थान में इससे पहले तंबाकू मिश्रित गुटखा और सिगरेट, ई सिगरेट को प्रतिबंधित किया जा चुका है, लेकिन पान मसाला कंपनी इस प्रतिबंध के बाद अलग से तंबाकू और पान मसाला बेच रही थी, इसके चलते उन्होंने ये कदम उठाना पड़ा।
राज्य का बात करते हैं जो है राजस्थान की, तो यहाँ की राजधानी क्या है? जयपुर। और वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल हैं कल्याण सिंह और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं बच्चे जो वर्तमान में अशोक गहलोत जी। ओके, राजस्थान सरकार ने महात्मा गांधी जी जयंती के मौके पर जो है ये सब कुछ शुरू किया है, बहुत ही अच्छी बात है। महाराष्ट्र जो है रणजी और बिहार के बाद, महाराष्ट्र रणजी और बिहार के बाद राजस्थान प्रतिबंध लगाने वाला तीसरा राज्य होगा, ये आप लोगों को बता चुका हूँ। राजस्थान में प्रत्येक साल हजारों लोग कैंसर और तंबाकू के सेवन की वजह से जो जान गंवा बैठते हैं। इसके चलते राजस्थान सरकार ने इन उत्पादों की बिक्री पर ही जो प्रतिबंध लगा दिया है। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट या कह सकते हैं महत्वपूर्ण तथ्य आप लोगों के लिए क्या है, राजस्थान में इससे पहले ही तंबाकू मिश्रित गुटखा और ई सिगरेट को प्रतिबंधित किया जा चुका है, लेकिन पान मसाला कंपनी उसके बाद जो है अलग से तंबाकू पान मसाला बेच रही थी। राज्य सरकार के अनुसार खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 के तहत खाद्य सुरक्षा एवं मानक विनियम 2011 के अंतर्गत यह प्रतिबंध लगाया गया। इस योजना के तहत घटिया सामग्री की बिक्री को नियंत्रित, चोरी के माल की बिक्री पर सख्ती बरतते हुए पूरी तरह रोक लगाने की कार्ययोजना बनाई गई है। इसी के साथ मैं आप लोगों को आज की CURRENT AFFAIRS के लिए, आप लोगों को यदि पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आप लोगों से फिर से बोलना चाहूँगा, रेगुलर आठ बजे आप लोगों के लिए इवनिंग में टोटल 2018-19 का CURRENT AFFAIRS आता है। उसके बाद आप लोगों के लिए नौ बजे साइंस, दस बजे आप लोगों के लिए मैथ और ग्यारह बजे आप लोगों के लिए जो है रीजनिंग, सॉरी दस बजे मैथ और ग्यारह बजे रीजनिंग आप लोगों के लिए आता है। उसके बाद in the morning seven CURRENT AFFAIRS और दो बजे आप लोगों के लिए जीएस का एक डॉज आता है। तो इसी के साथ मैं आप लोगों के लिए रेगुलर छः क्लासेस लेता हूँ, तो प्लीज़ सपोर्ट मी और please subscribe my channel and share. Okay, धन्यवाद मेरे प्यारे।